नया साल नय संकल्पो के साथ आता है। भूल जाएए कि आप कल क्या थे। आप कल क्या बनना चाहते हैं, सिर्फ और सिर्फ अब इस पर ध्यान दीजिए। आज से पहले और आज तक आप जो भी थे, आपका विवहार जैसा भी था, आपकी पहचान जो भी थी, वो सब आपका अतीत है, वो आपकी हकीकत नहीं है। हम हर दिन अपनी हकीकत बदल सकते हैं, हम हर दिन चुन सकते हैं कि मैं कल क्या बनना चाहता हूँ। आज के इस ध्यान में हम सिर्फ इसी में परिवर्तन लाएंगे। आज से हमारा संकल्प यही होना चाहिए, कि मैं हर वो चीज बन सकूँ जो मैंने अपने इस जीवन में चाहा था। और ये मानना जरूरी है कि हमारे पास वो परमशक्ती हर वक्त मौजूद है, जो हमें उसमें सहायता देगी। तो चलिए, ध्यान में बेटते हैं और अपने संकल्प को ज्रेड करते हैं। एक आराम दायक स्थिती में बेट जाएं। कमर सीधी रखें। हाथों को गोद में रख लें। अंगूठे और पहली उंगली को आपस में जोड लें ज्यान मुद्रा में। आखे बंद कर लें। और एक लंबी गहरी सास भर के रूख लें। और अब सास मुझ से छोड़ते हुए सारे तनाओ को शरीर से बाहर जाने दें। एक और लंबी गहरी सास भरें। इसे रूख लें। और अब सास छोड़ते हुए अपने कंधों को धीला छोड़ दें, अपनी कमर को धीला छोड़ दें, पैरों को धीला छोड़ दें, एक और लंबी गहरी सास लें, और इसे कुछ पल रोकने के बाद सास छोड़ते हुए देखें कि आपकी छाती बिल्कुल आराम दायक स्थित में आ चुकी है, पेट के सभी अंग धीले हो गए हैं, बाजुए, कंधे, गर्दन, माथा, सब मासपीशियां, शान्त और धीली होती जा रही हैं, सांस को निरंतर अपने अंदर और बाहर आने दें, शरीर के किस-किस हिस्से तक मेरी सांस जा रही है, गोशिश करें इस सांस को देखने की, देखे किस तरह से सांस नाक के छोड़ से अंदर आ रही है, क्या रंग देंगे आप इस सांस को, और देखे किस तरह से शरीर और आपका दिमाग, निरंतर सांस की इस प्रक्रिया को पू कोई जरूरत नहीं पड़ती लेकिन आपका शरीर स्वेम ही इस पूरी प्रक्रिया को सुंचालित कर रहा है। बहुत ही आसानी से आप जीवन के इस खुबसूरत तुहफे को हर दिन महसूस कर सकते हैं, हर दिन जी सकते हैं। अपने शरीर को शुक्रिया अदा करने के बाद, अब एक बार अपने भावों के बीच में ध्यान ले जाएं अपनी तीसरी आंक पर और ध्यान में ये देखें, मैं कौन हूँ? मैं किस काबिल हूँ? मैं क्या बनना चाहता हूँ? मैं कैसे बूलना चाहता हूँ? मैं क्या चाहता हूँ कि लोग मेरे बारे में किस तरह सोचे? इन सवालों में जो भी जवाब आया हो, उस जवाब को ध्यान रखें. आज पूरे दिन निरंतर इन खयालों को अपने अंदर बहने दे. देखें कि जो भी आप बनना चाहते हैं, उस तरह के हाओ भाओ, आप इसी पल अपने अंदर लेकर आने लगे हैं. अगर आप अपने आपको देख रहे हैं कि आप एक सादा, सिहतमन, हस्मुख इंसान हैं, तो अभी इसी पल से अपने चेहरे पर एक मुस्तान ले आएं. अगर आप देख रहे हैं, अगर आप देख रहे हैं कि आप एक शान्त विवेक्शील इनसान हैं, तो देखें कि आपके मस्तिश्क में हो रही सारी हलचल थम गई हैं, और आपका दिमाग हमेशा शान्ती से, स्थिर्था से काम करता है. देखें कि कोई आपसे जब बात करता है, आप कुछ पल रुपकर विवेक ग्यान से उनको जवाब देते हैं. देखें कि आपके कहे गए हर वाक्य से, आपके आसपास के हर व्यक्ति के जीवन में सकारत्मक्ता आ रही है, और अच्छे काम होते जा रहे हैं. अगर आप अपने आपको देखते हैं, कि आप एक किसी नए हुनर में आगे बढ़ते जा रहे हैं, जिसे शायद आप बच्पन से करना चाहते हों, तो देखें कि आज आप उसकी तरफ पहला कदम उठा रहे हैं. और सिर्फ इस बात का ध्यान रखें कि जब आप यात्रा पूरी करेंगे, कई महीनों की या कुछ सालों की जिसमें आप इसके अंदर महारत हासल कर लेंगे, तो आप किस तरहा प्रतीत होंगे, किस तरहा समाज में सब लोग आपको सराहेंगे, और शुक्रे आदा करेंगे इस हुनर को सबसे रूबरू करवाने के लिए, इस सारी शक्ति को अपने अंदर समाते जाएं, और मानते जाएं कि मैं जो भी बनना चाहता हूँ, वो मैं बन सकता हूँ, आज, अभी, इसी वक्त, मैं अपने संकल्प से अपने जीवन को एक नई दिशा दे रहा हूँ, इस पर चलने के लिए, मुझे जिस भी तरह की शक्ति चाहिए, मनोबल चाहिए, वो परमात्मा मुझ में भरे जा रहे हैं, भरे जा रहे हैं, भरे जा रहे हैं, एक और लंबी गहरी सांस भरिये और देखिये, आपका शरीर पूरी तरह से सकारात्मक उर्जा से भरे जा रह हर कंड के अंदर आत्मविश्वास भड़ता जा रहा है कि मैं काबिल हूँ, मैं अपने जीवन को सभल करने के लिए सक्षम हूँ, हर पल मैं वही बनूँगा जो मैं बनना चाहता हूँ मेरे हालात, मेरी परिस्थिती, मेरी परिभाशा नहीं है, मैं अपना रस्ता, अपने बहचान, खुद जुन रहा हूँ, और मैं उसमें सभल हूँ देखिए, कि आपके उपर एक सफेद प्रकाश आ गया है, जो एक पानी के जहरने की तरह आपके शरीर के अंदर दाखिल हो रहा है, और पूरे शरीर के अंदर से, किसी भी तरह की नकारत मक्ता की शुद्धी कर रहा है, हर गहरी सांस पे आप अपने आपको और आत्म विश्वास और मनुबल से भर रही है, आपके कंधे चोड़े होते जा रहे हैं, कमर सीरी होती जा रही है, और चेहरे पर मुस्कान, शान्ती और विश्वास आते जा रहा है, कुछ पल इसको अपने अंदर समाने दे, और अब इस पूरी शक्ती को अपने अंदर समाते हुए देखे, और धीरे से अब हम अपनी दोनों हथीलियां आपस में रखड़ेंगे, और इससे अपने चेहरे पर लगाएंगे, और जब हम अपनी आखे खोलेंगे, हम एक नया जीवन जीएंगे.